Hello everybody, CareerRide Hindi पर एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी अपने प्रोडक्ट्स को Export Market में सेल करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आपके प्रोडक्ट्स का इन Export markets में एक्सेप्टेंस काफ़ी अच्छा हो, तो मेरा आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने जा रहा है। बिकॉज अपने आज के इस वीडियो में मैं आपको इन्फॉर्मेशन देने जा रही हूँ एक ऐसे सर्टिफिकेशन के बारे में जो कि इन Export Market में आपके प्रोडक्ट की साख को काफ़ी बढ़ा देगा। इस सर्टिफिकेशन को हम जानते हैं ZED Certification के नाम से, यानी कि zero effect zero defect certification. अब देखिए, जैसा कि हमको यहाँ पर नाम से ही समझ में आ रहा है, Zero Effect Zero Defect, यानी कि आपके प्रोडक्ट में किसी भी तरीके के कोई डिफेक्ट्स नहीं है, राइट। एंड दूसरी चीज़, जो बहुत सारे देश होते हैं वो इस मामले में काफ़ी जागरूक होते हैं कि वो सिर्फ ऐसे प्रोडक्ट्स को इम्पोर्ट करना चाहते हैं जिनका कि इन्वायरमेंट के ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं है, ना ही प्रोडक्शन से पहले, ना ही ड्यूरिंग द प्रोडक्शन एंड ना ही आफ्टर द कंजम्पशन। तो ये जो सर्टिफिकेशन है ZED Certification, ये, ये भी प्रमाणित करता है कि आपका जो प्रोडक्ट है उसका इन्वायरमेंट के ऊपर किसी भी तरीके का कोई नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है, right. So zero effect zero defect certification. ये जो पर्टिकुलर सर्टिफिकेशन है ये आपके प्रोडक्ट्स का जो भी Export Market में अभी तक रिजेक्ट हो जाया करते थे, उस रिजेक्शन के रेट को काफ़ी हद तक ख़त्म कर देगा। एक काफ़ी यूजफुल सर्टिफिकेशन है। हालांकि ये कंपलसरी नहीं है, मैंडेटरी नहीं है। ऐसा नहीं है कि इस सर्टिफिकेशन के बिना आपका बिजनेस नहीं चल पाएगा, आप इस अपने प्रोडक्ट्स को export नहीं कर पाएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसको लेना ना लेना ये आपकी चॉइस है। लेकिन हाँ, एक बात ज़रूर है कि इस सर्टिफिकेशन को लेने के बाद में आपके जो प्रोडक्ट्स की साख है इंटरनेशनल मार्केट में वो काफ़ी बढ़ जाती है। अब यहाँ पर एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो ये है कि आप जितने भी सर्टिफिकेशंस को अभी तक लिया करते थे ये उनके एडिशन में है। ऐसा नहीं है कि इस ZED Certification को लेने के बाद में आपको वो सर्टिफिकेशंस नहीं लेने, वो जो आपने ले रखा है वो तो आपको लेना ही है, ये in addition to all of them है, राइट। बट जैसा कि मैंने आपसे कहा, ये आपकी चॉइस है कि आप लेना चाहते हैं या नहीं लेना चाहते हैं। अब ये जो सर्टिफिकेशन होता है ZED Certification, इसको तीन लेवल्स पर दिया जाता है। पहला होता है आपका ब्रॉन्ज लेवल, दूसरा सिल्वर लेवल और तीसरा आपका होता है गोल्ड लेवल। जो ब्रॉन्ज लेवल पर सर्टिफिकेशन दिया जाता है उसकी जो फीस होती है वो होती है दस हज़ार रुपये। सिल्वर लेवल की फीस होती है चालीस हज़ार रुपये एंड गोल्ड लेवल की जो फीस होती है वो होती है नब्बे हज़ार रुपये। इसमें से आपकी जो फीस है वो बहुत सारी सब्सिडीज़ के तहत माफ़ हो जाती है, बहुत उसका एक बहुत बड़ा पोर्शन, राइट। एंड यहाँ पर जो सर्टिफिकेशन आपको दिया जाता है वो बीस पैरामीटर्स के बेसिस पर दिया जाता है। पैरामीटर्स की जो लिस्ट है वो इस समय आपको स्क्रीन पर दिख रही है। मैंने, अ, साइट पर चेक करते समय इसको आपके लिए कलेक्ट कर लिया था। अब इसको अगर आप आराम से देखना चाहते हैं तो उसके लिए मैं इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पेस्ट कर दूंगी। वीडियो एक बार ख़त्म हो जाता है तो आप उसको जा कर के देख सकते हैं और ये चेक कर सकते हैं कि वो कौन से पैरामीटर्स हैं जिनके ऊपर आपको जज किया जाता है, राइट? और अब जैसा कि मैंने आपसे अभी थोड़ी देर पहले कहा था, यहाँ पर जो बहुत सारी कॉस्ट होती है वो आपका सब्सिडीज़ के तहत कवर हो जाती है। जो भी माइक्रो यूनिट्स हैं मार्केट में, उनके लिए ये सब्सिडी होती है 80% की। जो स्मॉल यूनिट्स हैं उनके लिए होती है 60% की और जो मीडियम यूनिट्स हैं उनके लिए होती है 50% की। इसका मतलब ये हुआ कि आपको यहाँ से ये तो समझ में आ गया कि ये जो ZED Certification है ये स्पेशली एमएसएमई यूनिट्स के लिए है। अब अगर आप कोई एक विमेन एंटरप्रेन्योर हैं, S C S T entrepreneur हैं या हिमालयन रीजन्स से हैं, नॉर्थ ईस्टर्न रीजन से हैं, आइलैंड टेरिटरीज से हैं या इस तरीके के रीजन से अगर आप हैं, स्पेशल रीजन से, तो आपको एडिशनल 10% Subsidy और मिल जाती है यहाँ पर। अब इसी के साथ साथ एक और चीज़ यहाँ पर होती है, वो ये है कि जब कभी भी आपका यहाँ पर असेसमेंट होता है सर्टिफिकेशन के लिए और पाया जाता है कि भाई आपका जो करंट पोजीशन है और सर्टिफिकेशन अचीव करने के लिए जो लेवल है उसमें कोई गैप्स हैं, उनको फिल करने की ज़रूरत पड़ेगी, तो उसके लिए आप यहाँ पर कंसल्टेंट्स को भी हायर कर सकते हैं। यहाँ पर गवर्नमेंट अपॉइंटेड कंसल्टेंट्स हैं जिनको हायर किया जा सकता है। उसका लिस्ट भी मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। इन कंसल्टेंट्स की जो फीस होती है उसको पे करने के लिए भी कुछ समय पहले तक यहाँ पर एक स्कीम चल रही थी जिसमें कि आप जैसे ही जेड प्लेज लेते थे, यानी कि इस सर्टिफिकेशन के लिए जैसे ही आप प्लेज लेते थे तो आपको एक दस हज़ार रुपये का अवार्ड मिल जाता था, जो कि आप इस तरीके के पर्पज़ के लिए यूज़ कर सकते थे, इस तरह की फ़ीस को पे करने के लिए। फ़िलहाल इस वीडियो को बनाते समय जब मैंने इनकी साइट को चेक किया तो फ़िलहाल तो मुझे वो दस हज़ार रुपये वाला अवार्ड नहीं दिखा वहाँ पर, but I would highly recommend कि आप इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप में से कोई भी सर्टिफिकेशन के लिए अप्लाई करता है तो एक बार इंक्वायर ज़रूर कर लीजिए कि इस तरीके की कोई स्कीम भी वहाँ पर चल रही है क्या, जो कि आपके पैसों को यहाँ पर फर्दर बचा सकती है। अब ये जो पूरा प्रोसेस है ZED Certification को इम्प्लीमेंट करने का, ये यहाँ पर हमारे देश में बहुत सारी बॉडीज़ हैं जिनके थ्रू किया जा रहा है, जैसे कि Q C I, N P C, ASSOCHAM, C double I, इस तरह के जो हमारे देश में जो बॉडीज़ हैं इनके थ्रू इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। तो देखिए ये जितना भी प्रोसेस है ये पूरी तरीके से एक ऑनलाइन प्रोसेस है, राइट? एप्लीकेशन का जो आपका प्रोसेस है, हाँ, जो भी कंसल्टेंट्स हैं या जो भी यहाँ पर बहुत सारे केसेस में इंस्पेक्शंस वगैरह होते हैं वो पर्सनल इंस्पेक्शंस भी होते हैं, राइट? तो इस सर्टिफिकेशन को लेने के बारे में अगर आप सोचते हैं तो इसकी काफ़ी डिटेल्ड गाइडलाइंस दी गई हैं। उन गाइडलाइंस का लिंक भी मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, उसको भी एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। अब देखिए ये Export Market में जो आपके प्रोडक्ट की साख बढ़ती है, ये तो इस सर्टिफिकेशन का अल्टीमेट एडवांटेज हुआ, लेकिन इसके अलावा भी यहाँ पर बहुत सारे छोटे-छोटे एडवांटेजेस हैं जो इस सर्टिफिकेशन को लेने के कारण आपकी यूनिट को मिलते हैं, उनके बारे में आपको बताती हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो सबसे पहला एडवांटेज आपको मिलता है वो ये होता है कि आपकी जो भी वेस्टेज है यहाँ पर यूनिट में वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाती है।
इसी के साथ साथ आप एनवायरनमेंट कॉन्शियस हो जाते हैं, राइट? एनर्जी कंजम्पशन आपका कम हो जाता है। तो ओवरऑल जो ये प्रोसेस आपके इम्प्रूव होते हैं वही आपकी काफ़ी सारी कॉस्ट को कम कर देते हैं। फिर सेकंड जो एडवांटेज आपको मिलता है वो ये मिलता है कि जब कभी भी आप बैंक्स में इस तरह की यूनिट्स किसी लोन के लिए अप्लाई करती हैं, इस तरीके के एमएसएमई यूनिट्स जिनके पास ZED Certification है, जब वो लोन्स के लिए अप्लाई करती हैं तो आपकी जो प्रोसेसिंग फ़ीस होती है उसमें आपको काफ़ी सारे कंसेशंस मिल जाते हैं। इसी के साथ साथ आप को यहाँ पर प्रेफरेंस भी मिलता है इस तरीके के लोन्स लेने के समय, और आपका जो रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है वो भी यहाँ पर थोड़ा सा कम होता है। तो ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज हो गया। फिर तीसरा जो बहुत बड़ा एडवांटेज आपको मिलता है वो होता है कि जो इस तरीके के एमएसएमई यूनिट्स हैं जिनके पास ZED Certification है और वो जब किसी इंटरनेशनल एग्जीबिशन में या ट्रेड फेयर में पार्टिसिपेट करना चाहती हैं तो उनको एयर फेयर में कंसेशन मिलता है, स्टॉल चार्जेस में उनको कंसेशन मिलता है और इस तरीके के जो एक्सपेंसेस होते हैं उनमें आपको कंसेशंस मिल जाते हैं। तो अगेन वो भी आपकी कॉस्ट सेविंग होती है। अब यहाँ पर आपका जो सवाल उठेगा मन में वो ये उठेगा कि भाई ठीक है, ये सब बात तो हो गई कि हमें बहुत सारे Benefits मिल गए, सब हो गया, लेकिन यहाँ पर Eligibility क्या है? तो देखिए, Eligibility ये है कि अगर आप एक एमएसएमई रन करते हैं, अगर आपकी यूनिट एक एमएसएमई यूनिट है तो, और स्पेशली वो फिलहाल ये जो ZED Certification लॉन्च किया गया है एट द मोमेंट ये मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स के लिए है, सिर्फ सर्विस यूनिट्स के लिए फ़िलहाल नहीं है, लेकिन बहुत जल्दी वो भी आ जाएगा। तो अगर आपकी एक मैन्युफैक्चरिंग यूनिट है, एमएसएमई यूनिट है और वो आपके पास उद्यम रजिस्ट्रेशन है, तो आप इस ZED Certification के लिए एलिजिबल हैं। बिकॉज यहाँ पे जो आपका रजिस्ट्रेशन का जो प्रोसेस स्टार्ट होगा ZED Certification में, वो स्टार्ट ही आपका आपके उद्यम रजिस्ट्रेशन के साथ होगा, राइट? तो ये आपकी कंपलसरी रिक्वायरमेंट्स हैं। जो पूरा प्रोसेस जैसा कि मैंने आपको बताया था एप्लीकेशन का, वो आपका एक ऑनलाइन प्रोसेस है। जिस वेबसाइट के थ्रू आपको अप्लाई करना है उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। एप्लीकेशन के लिए आई डोंट थिंक आपको किसी कंसल्टेंट की ज़रूरत पड़ेगी, बिकॉज अगर आप शुरू से अपने बिजनेस को चला रहे हैं तो आपको काफ़ी हद तक खुद ही नॉलेज होती है। तो ये एप्लीकेशन तो आप कर लेंगे, लेकिन हाँ, अगर आपके जो करंट स्टेट है और जिस स्टेटस पे आपको पहुंचना है उसके बीच में कोई गैप्स आते हैं तो हो सकता है आपको कुछ कंसल्टेंट्स को हायर करने की ज़रूरत पड़े। तो उसका लिस्ट भी जो गवर्नमेंट अपॉइंटेड कंसल्टेंट्स हैं, जैसा कि मैंने आपसे कहा, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। And with this I sincerely hope कि इस Export Market से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन मैं आप तक लेकर के आ रही हूँ ये आप लोगों के लिए यूज़फुल होगी। एंड ये एक ऐसी तरह की इन्फॉर्मेशन होती हैं जो कि हमारे जो कमाई के ज़रिए हैं उनको बढ़ा देती हैं, ना सिर्फ ज़रियों को बढ़ा देती हैं बल्कि हमारे पोटेंशियल को बढ़ा देती हैं कि एग्जिस्टिंग बिजनेस को ही कैसे यहाँ से ज़्यादा कमाई की जा सकती है। एंड आई सिंसियरली होप कि ये सारी इन्फॉर्मेशन आप लोगों की लाइफ में, आप लोगों के बिजनेस में कोई ना कोई वैल्यू ऐड ज़रूर करेगी।
तो अगर इसी तरह की और भी इन्फॉर्मेशन पाते रहना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आज का ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है तो इसको लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। इसी के साथ साथ मैं अपने कमेंट्स में ये भी इंतज़ार करती हूँ कि अगर आप किसी पर्टिकुलर तरीके के वीडियोस चाहते हैं तो वो भी आप मुझे लिख करके बताइए नीचे कमेंट्स में। मैं उस तरीके के टॉपिक्स के ऊपर भी आपके लिए रिसर्च करके वीडियोस क्रिएट करने की कोशिश करूँगी। तो इसी के साथ आज के लिए विदा लेते हैं। जल्दी ही मिलूंगी एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।